ये एक बच्चा तयार हुआ है, शर्मा रहे हैं चुके कुछ नयाद देख रहे हैं तो इस वज़़ा से शर्मा रहे हैं लोगों को, ये बड़ा सा बच्चा ये तयार हुआ है, कहना आपका? मुहम्मद अश्फाकुलकादीरी माश्चालब, नाम है, कहा मकान हो आपका? और चलिए दूसरे बच्चों से मिलने ताफ का नाम मुहम्मद सैफ अली इस बच्चे का नाम है टोपी इसकी माशालला बहुत खुबसूरत है अच्छी लग रही है कहां के हैं आप साहब बेंच असलाम अलीकुम और रहमतुल्ह तालो वरकातो प्यारे नाज़िन कैसे हैं आप लोग आज की वीडियो बहुत स्पेशल होने वाली है आप हमारे साथ बिलकुल आखिर तक बने रहे है एक ऐसी मुकद्दस और बाबरकत जगह की आपको जियारत कराने वाला हूँ जो तारीखी जगह है और बिलकुल साफ तोर पे एक छोटी सी बात बता देता हूँ कि जिनके आस्ताने पे आज हम जा रहे हैं वो आला हज़त के खास शागिर्दों में उनका शमार होता है और क्या क्या हालते हैं और कैसे कैसे जो है खिदमाते हैं उनकी है यह सारी चीज़े आपके साथ शेयर करूँगा इस वीडियो के एन तक आप बने रहिएगा तो चलिए आगे का वीडियो हम बनाते हैं प्यारे नाज़ें यहां से जाने का तो एक दूसा रास्ता था लेकिन हम लोगों ने एक शॉर्टकट रास्ते को अपनाया है और इससे मुम्किन है कि मैं जल्दी पहुँच जाऊँ अपनी मन्जिल तक जहां आपको मैं ले जा रहा हूँ तो आप अगर चाहें तो मैं मैप पे इसका नक्षा डाल लूँगा और वहां से इसको फॉल्व करके आप वहां तक पहुँच सकते हैं मैंने शॉर्टकट रास्ता अपनाया हुआ है तो अभी यहां से आगे चलते हैं जहां पर जाकर मैं हाईवे में मिलूँगा वहां आपको बताऊंगा कि इस जगह मैं आएकर हाईवे पर मिला हूँ तो अभी चलिए यहां पर हॉल करते हैं और आगे की तरफ चलते हैं फिर आपको बताएंगे किया क्या सीन है मैं तो बे साहारा हूँ, दामन भी है खाली, नवियों के नवी, तेरे शान है नीरा प्यारे नाजरी में ये देख सकते हैं, आप ये हमारे शॉर्ट कट अपनाने का अंजाम है कि मुझे ऐसे रास्ते से गुजर के जाना पड़ेगा, मतलब कीचड में घुसना आप देख सकते हैं, ये मेरी बाइक है तो मैं अब इस कीचड में इस बाइक को डालने वाला हूँ, इसके अलावा मेरे पस कोई और दोसा रास्ता नहीं है तो कुल मिलाएकि ये है कि जो सही रास्ता हो, उसे ही अपनाना चाहिए, इससे हमें ये रिजल्ट मिलता है ज्यादा शॉर्ट कट में जाने वाला हमेशा मुश्किल में फसा करता है तो अभी इसको मैं डालता हूँ इसके अंदर और फिर आगे निकलता हूँ और फिर देखते हैं कहां पर मैं जाकर हाईवे से मिल पाता हूँ अपी दुश्वार गवार रास्तों से गुजरते हुए लगबत, तीस किलो मेटर की मुसाफ़त तै करने के बाद हम लोग खानका जहां पर वाकए है, जिस बस्ती के अंदर वहां हम पहुँच चुके हैं आप देख पारे हैं सामने ये एक छोटी सी बस्ती है, इसके अंदर हजरत हैं, उनका मजार शरीफ है, उनकी खानका है तो अब ये बीच में एक नदी हाईल होगी है, इनको पार करके उसके बाद वहां पर जाना पड़ेगा तो कुल मिलाके मैं यही आपको बताना चाहूँगा, साजेशन है मेरी तरफ से कि शॉर्ट कट अपनाने की बजाए आप लॉंग रूट जो आम तोर से रास्ता आम रास्ता उसको अपनाने की कोशिश कीजिए वरना आप बड़ी दिक्कत और भारी मुसीबत में फच सकते हैं जैसा कि आप मेरे साथ देख रहे हैं कि पीछे काफी सारा जो रास्ता ऐसा था जहां पर परिशानी हुई और आप बीच में एक नदी आ गई है, इस नदी को मुझे बाइक से पार करना होगा, चलिए अब खानका पहुंचते हैं और वहां पर निशाला आपको मजार शरीफ की जियारत कराएंगे, वहां पर जो खानका चलती है वो दिखाएंगे, और जो एक तालीमी इदारा भी वहां पर चलता है, उससे भी आपको रूबरू करानी की हम पूरी दरह से कोशिश करेंगे, असलाम आपको रूजे की जियारत कराई जाएगी, ये शिनाक्ती बोड़ आप देख सकते हैं, मदरसा खान का मानिया शरीफ, शेखिल मुस्लिमीन, हजज़त, अल्लामा, स्य्यद शाह, असले, रज़ा काली, रख्माली, ये सरपरस्त हैं यहां के, और बानी भी हैं, आपको साथ शेयर करने वाला हूँ, आप इस वीडियो के एंड तक बने रहें, चलिए सबसे पहले यहां की जो चीजे हैं, उसकी में जियारत कराता चलूँ आपको और दिखाता जाओं, ये पीचे की तरफ आप देख पा रहे होंगे, ये यहां की मजजिद है, शायद यहां के र तो ये यहां की आप देख पा रहे होंगे, ये मजजिद है यहां की, और रंगो रोगन से पता चल रहा है कि अभी नई तामीर हुई है, और काफी खुबसूरत है, छोटी सी है लेकिन बहुत जादा खुबसूरत है, आप देख पा रहे होंगे, नीचे फर्ष में टाइस लगी भी है, और बहुत ही खुबसूरत दिख रही है, चली मैं अंदर खोल के आपको दिखा देता हूँ, कि अंदर का क्या ढाचा है यहां का, यहां की तामीरी काम को देखने बाद यह पता चल पा रहा है, कि यह मजजिद नहीं नहीं है, वो मैं कैसे पता कर पा रहा आगे, कि तनी जादा मोटी है, और आज के दोर में इतनी मोटी दीवार बनाना यह मुंकिन नहीं है, तो इस दीवार को देखेने के बाद पता चलता है, कि यह नौव शुदा तामीरी मसजिद नहीं है, काफी पुरानी मसजिद है, हाँ, हलांकि ऐसे हो सकता है, इस बेर करक किया गया हो, रंग रोगन किया गया हो, और टाइल्स वगरा चड़ाई गई हो, तो यह यहां की मस्जद है, जिसकी मैं आपको जियरत करा दी, अब चलिए हम खानका की तरफ आपको लेकर चलते हैं, हुजूर का जो रोजा है, वहां आपको लेकर चलते हैं, यह जो हैं, उन्होंने एक वाकिया पेश किया था इनके तालुक से, कि यह आला हजदत अले रह्मत रिज्वा के खास शागिर्दों में इनका शुमार होता है, जो कि उनकी खुद की जबानी है, एक छोटा से एक जलसा था, उसके अंदर उन्होंने इस चीज़ का जिकर किया थ जब आला हजदत बाहयात थे, उस वक्त जो दस शागिर्द थे उनके खुसियत के साथ, उन दस शागिर्दों में इनका शुमार हुआ करता था और फतवा नवेसी का काम हजदत से लिया जाता था, तो बहुत ही बड़े बुजर्ग हैं, बड़े पाए के बुजर्ग हैं, सबसे पहले चलिए हम सलाम पेश करते हैं, हजदत की बारगा में, उसके बाद यहाँ आप देख पार होंगे, यह आपको दिख रही होगी, एक बिल्डिंग, यहाँ पे दरसों तद्रीज का काम किया जाता है, बच्चे पढ़ते हैं, बेरूनी बच्चे, बहुत सारे बच हैं, और इन्शालला तबारक वताला, यहाँ के जो असातजा हजरात हैं, उनसे भी मिलाने की आपको कोशिश कराऊंगा, और खुसूसियत के साथ एक चीज़ गुजारश करना चाहूँगा आप हजरात से, क्योंकि यह इदारा ऐसे बैकवर्ड एलाके में है, जहां आमदन में नीचे आपको मिल जाएगा, यहां के जो बैंक अकाउंट्स वगरा हैं, या और भी जो दूसरे पेमेंट गेटवे वगरा होंगे, वो मैं आपको वीडियो में नीचे डिसक्रिप्शन में डाल दूगा, सबसे पहले यहां की जियारत कर लेते हैं, उसके बाद आप दे आप देख पा रहे होंगे, यह गुंबद मुबारक जो है अभी तामीरी काम चल रहा है, तो आप चाहें तो इसमें भी शरीक हो सकते हैं, हिस्सा ले सकते हैं, और जो जराय होंगे, यहां तक पहुंचने के, यहां पे कुछ देने के, तो वो सारी चीज़ें आपको वीडि अभी तामीरी काम चल रहा है, रंगो रोगन नहीं हो पाया भी, तो इसमें भी आप शरीक हो सकते हैं, हिस्सा ले सकते हैं, यह मैन गेट है यहां का, चुके यह काफी बड़ा है तो जब यहां पे जो है, सालाना उर्स हुआ करता है, उस मौके पे इसको खोला जाता है, जा का, और यहां पहुंचने का रास्ता मैं आपको बता देता हूं कि कैसे आप यहां तक पहुंच सकते हैं, यह बिहार के एक छोटे से जिला, बाका के अंदर कैरिश शरीफ है, यहां पर यह दरगा शरीफ वाक्य है, तो यहां आप कैसे पहुंच सकते हैं, इसका मैं इन्शा तो इसलिए मैं आपको यही सजेशन में तरफ से आपको राय है कि आप आम रास्ते को ही इक्तियार करें ताकि आपको परिशानियों का सामना ना करना पड़े इसका गूगल मैप जो होगा यहां तक पहुंचने का जो डारेक्शन होगा वह आपके साथ मैं इस वीडियो में श कि हजड़त के वालिद मुहतरम कास्ताना उस तरफ है चलिए हम देख लेते हैं चलिए हम वहां की जियारत कर लेते हैं हजड़त के वालिद माजिद हैं उस तरफ आप देख पा रहे हैं हज़रत कास्ताना हज़रत स्यद शाइब अब्दुर्रह्मान शार रहमतुल्ह ताला ले ये उनके वालिद माजिद कास्ताना है इनका नाम मुझे पता नहीं शायद किसी बच्छे को पता हो स्यद शाइब अब्दुर्द जिलानी रहमतुल्ह ताला ले ये उनका आस्ताना है इनके वालिद माजिद हैं और ये हज़रत आला हज़रत के खास शागिर्दों में इनका शुमार होता है जैसर कि मैंने अभी आपको बताया कि खास जो फतवा नवेसी के लिए दस जिल्दों में इनका शुमार होता है और फतवा नवेसी का काम इनसे अलहाज़त लिया करते थे एक जलक आप इसकी भी देख लें यहां पर हज़रत सुकूनत अख्तियार करते हैं रहना सहना हज़रत का इसी बिल्डिंग के अंदर होता है यहां पर भी एक गंबद नुमा बनाए आप देख सकते हैं मिनारा भी लगा हुआ है तो इसके अंदर हज़रत रहते सहते हैं उनके सहबजादे हैं मुप्ति सेयद शाहिद जो है वो भी इसी के अंदर रहते हैं मतलब उनकी फैमिली यहां पर रहती है तो यह बिल्डिंग हज़रत के लिए खास तोर से है अब चलिए जहां पर दर्सों तद्रीज का काम होता है, असातजा हज़राद जहां पर पढ़ाते हैं, वहां पर आपको मैं लेके चलता हूँ कि जो है, दर्सगाहे लगती है, वो किस तरह से लगती है, और कैसे बच्चों को पढ़ाया जाता है, चलिए वो सारी चीज़े मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, यह दफ्तर है और आप देख रहे हैं कुछ असबाक के तौर पर लोगों को नसीहत देने के लिए, हुदूर्ब पाक सल्लाब सल्लेम की कुछ हदीस मुबारिका भी लगाई गी है, जो रहम नहीं करता, उस पर रहम नहीं किया जाता, यहां वे देख रहे हैंगे, बहुत सारे असबाक यहां पर लगाया गया है, लोगों की हदायत के वास्ते ताकि कुछ इससे हदायत हासिल की जा सके, अब यहां पर आप देख सकते हैं, नीचे क्या होता है, यहां बच्चों के लिए, यहां आप देख पर रहे हैंगे, चोटी चोटी बैंचे लगी हुई है, यहां मकामी बच्चे पढ़ती हैं, यहां मकामी के जो बच्चे आते हैं, वहां पर इसका यहां बच्चे बहु हुए हैं, यहां बिडूनी बच्चों के दरसगाया हैं, यहां पर असातरादा हिजरत पढ़ाते हैं जो हाफिज्ञा वाले या दरसे नजामी वाले हैं शुरू की जो जमाते नहीं पर होताइब hours उसी तरह से जो तालिमी अदारे होते हैं इसलामी तालीमी इदारे, वहाँ पर आठ जमातें पढ़ने के बाद, कोई एक अच्छा आलीमे दीन बन पाता है, उसके बाद इफ्ताग कोर्से है, बहुत सारी चीज़ा है उसके बाद, सबसे पहले चलिए हम दरसगाह की जियारत कराते हैं, कि कैसे बच्चे पढ़ते हैं, और बेंचे कैसे जो है उनकी लगी हुई है, यह देख रहे हैं, यह एक हॉल मुमा है, बहुत बड़ा हॉल बना हुआ है, और अलग-अलग शोबों के अंदर यह तक्सीम है, कुछ बच्चे उदर पढ़ते हैं, कुछ बीच में हैं, कुरान शेफ अगरा आप देख पा रह कि जगा जगा एक सफेद बोर्ड लगा हुआ है, जिस पर के बच्चों को लिख कर समझाए जाता है, कुछ असबाग बताई जाते हैं, काईदा वगरा जो पढ़ने के हैं, वो समझाने की कोशिश की जाती है, यह चोटे-चोटे बैंच वगरा जो है, इस पर बच्चे वहाँ पर पहले बच्चों को पढ़ाया जाता था, फिलहाल अभी यहाँ पर शिफ्ट कर दिया गया है, और जो बेरुनी बच्चे हैं, उनको यहाँ पर पढ़ाया जा रहा है, चलिए बच्चों से ही तफसिल मालुम करते हैं, कि किस जगा पर कौन कौन सी कैसी कैसी बड़ा होल है उधर कोने में क्या पढ़ाइजाता है और बीच में तरी का करद का बड़ा जाता है उधर इस तरह भी मौलवी नहीं है पीज़ किन जामते मौलवियत के हैं और सालसा ये तीन जमाते मौलवियत की यहां पर आपको बताए कि आठ जमाते होती है ऐक अच्छा हा तक आपको अपने पाउं को घिसना होता है जमीन पर बैठ कर तब जाकर एक अच्छा आलिमे दीन की खिदमत करने वाला कोई आलिमे दीन बना करता है यहां पर फिलाल चुके काफी बैकवर्ड इलाके में इदारा है तो तीन जमातों तक यहां पर सहुलत है पढ़ने की यानि पहली दूसरी तीसरी जिसे अरबी में अवल सानी और सालिस कहा जाता है और उस तरफ जो हिव्ज पढ़ते हैं बच्चे हैं पुरानी वजीद का जो हाफ़जा किया करते हैं उनको उस तरफ बिठाए जाता है अब चली एक नई बिल्डिंग बन दी है चुके मैंने आपको बताए कि साल के जनवरी के महिने में 20-21 या 21-22 जनवरी को यहां पर और सिपाक हुआ करता है हजलत का तो वह सामने वहां पर देख पारे होंगे कि इस टेज जो बना हुआ है उसका तामीरी काम चल रहा है चली मैं आपको दिखिए के एंड तक बने रहिएगा कुछ से नाम पुछेंगे कहां के रहने वाले हैं और क्या क्या पढ़ते हैं बच्चों से दर्याफ्त किया जाएगा तो वीडियो के एंड तक आप बने रहिए तामीरी काम चल रहा है जैसा कि गुजश्टा साल मैं यहां पर हाजर हुआ था और यह मैन स्टेज है जो साल में और से पाक हुआ करता 21-22 जनवरी को काफी सर्दी पढ़ती है तो सहूलत के लिए यहां पे जो है पक्का स्टेज बनाया जा रहा है हो सकता उपर च्छद भी डाली जाए ताकि जो अलमा हजरात बैठते हैं उनको राहत हो यहां पर और यहां पर यहां पर बहुत बड़ा ग्र इतना बड़ा हिस्सा जो है इसमें तामीर किया जा रहा है तो काफी सारा माल इसमें लग रहा होगा काफी खर्च भी हो रहा होगा तो गुजारिश करता हूं कुछ इमदाद कीजिए यहां पर अब चलिए कुछ बच्चों से मिलते हैं चूंके बच्चे दो बच्चे हैं इन से मिलते हैं और बाइबाइब retail से नाम पूसते हैं और पता करते हैं कि यह क्या पढ़ते हैं और किस दरजे में पढ़ते हैं और इनका मकान क्या है Kung वालिदाईन की नाम क्या है कुछ पूछने की हम कोशिश करते हैं आज ओ बड़ा वाइक को एक बच्चा आज आज तयार हुआ है शर्मा रहे हैं चुके कुछ नयाद देख रहे हैं तो इस वज़ा से शर्मारीन लोगों को ये बड़ा सब अच्छा है ये तयार हुआ है के नम आपका मुहम्मद अश्वाकुलकादिर माशालला अश्वाकुलकादिर नाम है कहां मकान हो आपका पुर्निया जिला के हैं यहां से तकरीबन 80-90 किलोमेटर की मुसाफ़त है तो काफी जादा दूर है और वहां से तालीम हासिल करने के लिए इस खानका में यहां पे हाजिर हुए है जानते हैं कि घालीम इदारा चलता ड跟 इता जाताया बच्चों को पढ़ाया जाताई इत जाता है इतने दूर साई यह बच्चे यहां पर तालीम हासिल करने के लिए आया है आप दूआ कीजिए कि अल्ला तबारक वताला इस बच्चे को इल्म दीन सीखने से ज़्यादा उस पर पाबंदी से अमल की तौफीग दे और चलिए दूसरे बच्चों से मिलने ताप का ना मुहम्मद सायफ अली इस बच्चे का ना में टोपी ये तीसरा पारा अभी जो हाफजा कर रहे हिफ्ज कर रहे हैं दूआ कीजिए कि अल्ला तबारक वताला इसको एक बेहतरीन हाफिज बनाए कौम की खिदमत करने वाला बनाए चलिए इनसे कुछ सुनते हैं और लहजा पता करते हैं कि ये पढ़ाने वाले जो असातिजा हैं कै से इनके पीछे मेहनत करते हैं सुरह फातिहा की तलावत किजिए आप बनावास से मिनलत स्ष्ञेटन एजीम भिस्म लाह रह्मान और आपिना एडियतो एजीम आप मालिक याम इद्दीन इया को राबद वाइया को स्ताइब इजडिना स्योते मुस्ते की स्योते मुस्ते की स्योते लगशे लथी। अन्यान अम्त अलेहिं गरिल्मगदूब अलेहिं व्यद्दालीन सुभानल्ला ये सूर फातिहा की तिलावत थी तो मखारिज की सही सहत आपको मदर्से में सिखाई जाती है आप भी सूर फातिहा पढ़ते होंगे लेकिन मखरज को सही तोर से अदा करना ये आपको दीनी मदर्स में सिर्फ सिखाए जाता है जैसा कि अभी आपने समात किया कि सूर फातिहा कितने बेहतरीन अंदाज में आपको इस बच्चे ने सुनाया तो दूआ कीजिए ल्लह तबारक वताला जादा से जादा इल्मिदीन इनको सीखने के तोफीग अता पराएं अब चलिए कुछ असातिजा हज़रात खड़े हैं बड़े मुधब और मुहजब तरीके जिनसे मिलने की कोशिश करूँगा और असलाम उलीकमर याख्फिरूल्लाह अल्मा जादे चूकर इनके हुलिये से पता चल रहा है का जो है सूफी कैटेगरी के लग रहे हैं थोड़ा कोई बात नहीं है बहुत अच्छी बात है सूफियत तो बहुत बड़ी बात है इसलाम में बहुत बड़ा मकाम होता आल्लाह की बारगामे सूफियत का ये हज़रत हैं अज़र कफ से हैं आप यहां पर चोज़ार दोहज़ार चोज़ार एकिस सितम्रा से माशाआलला तकरीबान जो है पांच-छे साल इनको यहां पर खिदमत करते हुए हो गया देखिए ये दीनी मदारिस हैं यहां पे आप दुनिया की सिला मत खोजें और इस फिल्ड में आप बच्चों को डालने की कोशिश करें क्योंकि इन्शालला तुबारिक बटाला इसका अजर आपको आखिरत में मिलेगा आप दुनिया तो हासिल नहीं कर सकते हैं इस फिल्ड में लेकिन हाँ आखिरत को जरूर सवार सकते हैं इस फिल्ड में तो हजज़त मसलसल 5 साल से यहांपे दीनी खिदमात दे रहे हैं बच्चों की तालिम तो तरभियत करते हैं उनको सवारने की कोशिश करते हैं सजानी की कोशिश करते हैं पढ़ाते हैं अश्राथाप? दरस और नजामी जैसे कि मैंने बता है कि 8 जमातों का मिसल्सल जुहर इसमें पढ़ना जरूरी है और 8 जमाते पढ़ने के बाद एक अच्छा अलिमे दीन कोई बच्छा बन पाता है तो यह दरस बन इसमय बता है और जैसा मैंने बताया तीन जमातों का अभी यहां पे जो है बच्चों को पढ़ाया जाता है तीन जमात से आगे नहीं है चुके बैकवर्ड इलाका है थोड़ा नीचे का नीचला इलाका है शहर से काफी दूर है तो इसको जो है अपग्रेट किया जाए उपर और दरजे तक कहले जाया जाया तो कौन-कोन सी जमात पढ़ाते हैं थी अग साथालजति जह से मिने बताया और वन सारीज सालिस यह तीन जमात ऑज़ा हैं पढ़ाने वाले दर्जाई हिव्ज में कितने हैं तो दो दर्जाई हिव्ज में हैं और च्छे या पांच जो है दर्से निजामी पढ़ाते हैं बेरुनी बच्चे कितने हैं यहां पर माशाला है लगभग एक सो से देड़ सो के दर्मियान इतने बच्चे यहां पर अभी रहते हैं और इनके खाने पीने का बंदोबस रहने सहने का हर चीज का इंतजाम जो है इदारा खुद करता है अपने जेब से तो आप सोच सकते हैं कि आपके घर में दस मिंबर हो तो कितना खरचा होता महीने का और यह एक डेड़ सो बच्चों का जो है बोच सहना उनको खिलाना पिलाना हर चीज का इंतजाम करना तो कितने जादा खरजात होंगे यहां पर गुजारिश करता हूं कि जादा से जादा तावन कीजिए बैंक अकॉंट्स वगरा आफसी कोर्ट के तरह की वीडियो आप देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल नोटिफिकेशन को अन्स जरूर करीजिएगा इस तरह की बहुत सारी जो है मुकदस आस्ताने वगरा हैं वहां की आपको जियारत कराता रहूंगा इन्शाला तबारिक वताला इस वीडियो मे इतना ही तो मिलते हैं एक नई और दूसी वीडियो के साथ तब तक अपने ख्याल रखिएगा अल्ला हाफीज फी आमानिल्ला